इस डायरेक्शन में समझाऊं ताकि सारी चीजें ना आपको याद हो जाए, क्लियरली याद हो जाए, ठीक है।
इंपॉर्टेंट तो चलिए ठीक है, आज
क्वेश्चन, और ये क्वेश्चन ना बाबू याद रखना, इंपॉर्टेंट है, इनको याद करके जाना। इसीलिए मैं पता है को फिर जमी से इतनी मोहब्बत हो, वफा पहली हो जमी से चाहतों की।
आसमां
हेलो परिंदो, कैसे हो आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आप लोगों की पढ़ाई बहुत अच्छी चल रही होगी। आज हम लोग पर्सनली बात करने वाले हैं कक्षा 10 विज्ञान के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न, और ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्न इसमें हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्न हम लोग बात करने वाले हैं जो लगातार आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। इनकी आने की संभावनाएं हैं आपके एग्जाम में, आपके Board Exam में, ठीक है, ठीक है। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। तो देखो, सबसे पहले यदि आप अभी तक कुछ नहीं, नहीं बताऊंगा, बता देता हूं, यदि आप लोगों ने अभी तक मेरे क्लास टेंथ का पहला वीडियो यही देख रहे हो ना, पहला, तो बच्चे क्लास टेंथ साइंस मैंने पूरी कंप्लीट कर दिया है और वो कंप्लीट वीडियो ना चैनल की प्लेलिस्ट पर अपलोड है और इस प्लेलिस्ट का नाम है क्लास टेंथ साइंस और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे उसका लिंक भी दिया होगा, ठीक है, क्लास टेंथ साइंस। और यदि क्लास टेंथ में हो और क्लास टेंथ साइंस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अभी तक आपको नहीं मिले ना, तो देर मत करो, चैनल की प्लेलिस्ट पर जाओ, वहां पर सारे वीडियोस अपलोड है, आप लोग देख लो, एक बार रिवीजन कर लो, एकमात्र एक बार रिवीजन कर लो, देखना ऑटोमेटिक बहुत नंबर लेकर के आओगे आप, ठीक है। चलिए यहां पर हम अपने क्वेश्चन के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है? पहला क्वेश्चन है कि श्वसन को ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया क्यों कहते हैं? देखो, श्वसन को ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया क्यों कहते हैं, समझ गए। इसमें से एक क्वेश्चन बन रहा है मेरे को, इसमें एक क्वेश्चन बन रहा है। क्वेश्चन क्या बन रहा है? श्वसन को ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया क्यों कहते हैं, यानी कि ये तो कंफर्म हो गया कि श्वसन को ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहते हैं। अब आपसे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछ सकता है कि श्वसन किस प्रकार की अभिक्रिया है, बताओ, पूछ सकता है नहीं पूछेगा भैया, ऐसे ही क्वेश्चन तो बनते हैं, पूछेगा कि श्वसन किस प्रकार की अभिक्रिया है, बताओ, तो बता दोगे ना कि श्वसन एक प्रकार की ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है। क्या है? ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया है। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, धवन सोडा का रासायनिक नाम और इसका रासायनिक सूत्र लिखिए, ठीक है। क्या लिखिए कि धवन सोडा का रासायनिक नाम और रासायनिक सूत्र लिखिए। फिर इसके बाद थर्ड क्वेश्चन आता है कि कॉपर के मुख्य दो अयस्क के नाम लिखिए, है ना, और उनका रासायनिक समीकरण जो भी है उसको लिखिए, है ना, रासायनिक नाम भी लिखिए। इसके बाद लोहे की वस्तुओं को हम पेंट क्यों करते हैं? अब बिल्कुल सही बात भैया, है ना, जब हम किसी चीज में घर बनवाते हैं या कुछ भी करते हैं तो लोहे की वस्तु में तुरंत हम पेंट कर देते हैं, है ना। पेंटर को बुलाते हैं, वो पेंट कर देता है। तो आखिरकार क्यों कर देते हैं? लोहे की वस्तुओं में हम पेंट क्यों करते हैं? आघात वर्धता और तन्यता क्या है बताओ। देखो इतने इंपॉर्टेंट है, ठीक है। योगात्मक अभिक्रिया क्या है और उसके उदाहरण को समझाइए, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना, ठीक है, मोस्ट आईएमपी। और ये ऐसे प्रश्न है ना जो लगातार Board Exam के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट और लगातार Board Exam में आते हैं और इनकी आने की ना संभावनाएं भी रहती हैं, ठीक है। सबसे पहले हम उत्तर नंबर एक देखते हैं। श्वसन को ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया क्यों कहते हैं? ऊष्माक्षेपी का मतलब क्या होता है, हम सबसे पहले ये समझ लेते हैं। ऊष्माक्षेपी, ऊष्माक्षेपी का मतलब ऐसी अभिक्रिया जिसमें ऊष्मा उत्पन्न होती है, ऊष्मा या ऊर्जा उत्पन्न होती है। अब आप ये बताओ कि जब हम सांस लेते हैं, जब हम खाना खाते हैं, खाना से हमें क्या बनता है? ग्लूकोज बनता है, है ना, ग्लूकोज बनता है ना। और जब हम सांस लेते हैं तो ऑक्सीजन की उपस्थिति में ग्लूकोज का ऑक्सीकरण होता है, यानी कि ऑक्सीजन ग्लूकोज को तोड़ देता है। तोड़ने के बाद क्या बनता है? कार्बन डाइऑक्साइड बनता है, जल बनता है और साथ में ऊर्जा बनती है, ऊष्मा बनती है, जिसको हम एटीपी के रूप में लेते हैं, ठीक है। तो ये रिएक्शन आपको याद है, रिएक्शन क्या है? C six H twelve O six plus six O two, ये देखो क्या करता है, six C O two plus six H two O plus A T P, यानी कि ऊर्जा, एटीपी यानी कि ऊर्जा या ऊष्मा का निर्माण कर देता है। ये देखो ये क्या है? ग्लूकोज है, ये क्या है? ऑक्सीजन है, यानी कि ग्लूकोज, और ये क्या है? ऑक्सीजन। ऑक्सीजन की उपस्थिति में ग्लूकोज को तोड़ा जाता है, और ये ग्लूकोज कहां से मिला? ग्लूकोज हमें मिला भोजन से। तो हम क्या बोलेंगे, श्वसन को ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया क्यों कहते हैं? तो इसका answer आप लोग लिखेंगे कि श्वसन को ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया इसलिए कहते हैं क्योंकि जब भोजन छोटे-छोटे टुकड़ों में टूटता है तो हमें ऊर्जा प्रदान होती है। क्या होता है कि जब हम खाना खा लेते हैं, भोजन जब वो छोटे-छोटे टुकड़ों में टूटता है तो हमें ऊर्जा प्रदान होती है, जो शरीर के कार्यों को शक्ति प्रदान करती है, ठीक है, जो शरीर के कार्यों को करने के लिए शक्ति प्रदान करती है, ठीक है, ठीक है। यहाँ पे ये पूछा जाता है कि जब हम श्वसन से जब ऊर्जा बनती है वो किस फॉर्म में बनती है? वो बनती है एटीपी के फॉर्म में, एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट, ठीक है, लिख दूं एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, ये देखो एक क्वेश्चन से कितने तुम्हारे क्वेश्चन तैयार हो जाए ना, मैं नहीं कहता बेटा, मैं कुछ नहीं कहता, ठीक है। बताओ क्लियर हो गया यहां तक, क्लियर हो गया? अब आ जाओ उत्तर संख्या दो में। उत्तर संख्या दो, धवन सोडा का रासायनिक नाम और इसका अणुसूत्र लिखिए। धवन सोडा को रासायनिक नाम क्या बोलते हैं पता है? ऐसे कुछ करके याद करो, याद करो, ए, सोडियम ऐसे कुछ करके बोलते हैं क्या? याद करो, याद करो, याद करो, याद होगा। सोडियम, फिर वो कार्बाइट नहीं, कार्बोनेट, बताओ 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 जल्दी बताओ, आया ना, याद आया ना? बिल्कुल सही बोल रहे हो, सोडियम कार्बोनेट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? धवन सोडा, सोडियम कार्बोनेट। धवन सोडा मतलब धोने वाला सोडा, किसी की धुलाई करनी ना, किसी को मारना है ना, तो उसको धवन सोडा से धुल डालो। फॉर्मूला क्या होता है? N A two C O three dot ten H two O. अब ये बताओ धुलाई करने के लिए क्या लगता है? कपड़े धुलोगे तो पानी लगेगा ना, पानी, दस बाल्टी पानी, ten H two O. N A two C O three, दस बाल्टी पानी, टेन एच टू ओ, ठीक है। ये हुआ धवन सोडा का रासायनिक नाम और इसका अणुसूत्र। बताओ क्लियर हो गया बॉस? कोई दिक्कत, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं। आगे बढ़ने से पहले बता दूं कि एक हमारा 2nd Channel है और उस चैनल का नाम है Bioaman_motivation। तो आप लोग उस चैनल पर जा करके motivational videos को देखना, बहुत अच्छे motivational videos में लेकर के आता हूं। एक बच्चा मेरे से बोल रहा था, बोल रहा था सर आप इतना मजाक मजाक में पढ़ाते हैं, ए, रियलाइज ही नहीं होता, मेरे को विश्वास ही नहीं होता कि आप motivational videos भी बनाते हो। भैया क्या करूं, मुझे पता है कि देखो इन चीजों को अगर मैं तुमको सीरियसली पढ़ाऊंगा ना, ऐसे आके देखो धवन सोडा का सूत्र होता है N A two C O three dot ten H two O और इसको बोलते हैं सोडियम कार्बोनेट, ठीक है। अगर चाचा मैं ऐसे बता दूंगा तो ऐसे बताने के लिए आपकी किताब है, आपकी किताब में लिख रखा है सोडियम कार्बोनेट बोलते हैं, ये फॉर्मूला होता है, है ना। अब हम अच्छे तरीके से ना बताएं तो मतलब ही क्या निकलता है बताओ। आपका टीचर, आपके जो टीचर जो पढ़ाते हैं वो भी शायद नॉर्मली बता देते हैं, सर सोडियम कार्बोनेट बोलते हैं, ये बोलते हैं, वो बोलते हैं, एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट, थोड़ा सा एक्स्ट्रा वो नहीं डालेंगे, ठीक है, तो मजा कहां से आएगा बच्चे, ठीक है। देखो मेरा मकसद यही है कि मैं जितना पढ़ाऊं ना वो सारा कुछ समझ में आए, ऐसा नहीं कि वो सब ऊपर से निकल जाए, मैं थोड़ा सा पढ़ाऊं ऊपर से निकल जाए। जैसे जब मैं अपना लेक्चर पढ़ा रहा था, class 10 science जब पढ़ाया था, एक वीडियो में पूरा चैप्टर खत्म किया हूं मैं, है ना, 16-17 वीडियो बनाया हूं, ठीक है। वो वीडियो ना बहुत रैंक कर रहे हैं आज की डेट में, बहुत बच्चे, एक वीडियो 70-80 हजार लोगों तक पहुंच गया है वो वीडियो, ठीक है।
तो अगर मैं उसमें सब सीरियसली पढ़ाता तो शायद इतने लोग ना देखते, लेकिन थोड़ा सा उसमें मिक्सिंग करके पढ़ाओ यार, मजा आ जाता है। बताओ ये दो क्वेश्चन आपको याद हुए कि नहीं, बताओ। अब मैं कहता हूं आपके दोनों क्वेश्चन हमेशा के लिए याद हो गए। ये रिएक्शन याद कर लेना चाचा, C six H twelve O six plus six O two मतलब ऑक्सीजन। अब ये क्रिया होती है कहां, क्या बनता है, सिक्स सी ओ टू, गलत लिख गया था, six H two O A T P, और उसमें एटीपी का फॉर्म होता है एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट, ठीक है। चलिए थर्ड क्वेश्चन आता है कि लोहे की वस्तुओं में नहीं, कॉपर के मुख्य दो अयस्कों के नाम लिखिए। क्या आता है, कॉपर के, ठीक है चाचा, जो कॉपर है, कॉपर के मुख्य दो अयस्कों के नाम लिखिए। तो पहला है आपका सल्फाइड अयस्क, ठीक है, क्या है आपको बताओ, याद होगा, पढ़े होगे, नहीं पढ़े मैं बताता हूं। सल्फाइड हो गया, सल्फाइड अयस्क हो गया, और दूसरा हो गया ऑक्साइड अयस्क, ठीक है। सही से लिख यार, क्या दिक्कत हो रही है। पहला हो गया सल्फाइड अयस्क और दूसरा हो गया ऑक्साइड अयस्क, ठीक है। अब देखो जो सॉरी बच्चे, वो टेक्निकल इशू हो जाने की वजह से मैं पढ़ा रहा था, उधर लेक्चर शूट ही नहीं हो रहा था, ठीक है। अब फाइनली क्लियर हो गया है। अब देखो हम लोग पढ़ रहे थे ना उत्तर नंबर तीन, देखो उत्तर नंबर चार यहाँ तक सब कुछ मैं पढ़ा डाला है ना, बड़े मौज में। अब कोई था ही नहीं, कोई पढ़ ही नहीं रहा था, आवाज ही नहीं जा रही थी उसमें, ठीक है। अब देखो क्या है कि जो सल्फाइड अयस्क है और दूसरा है ऑक्साइड अयस्क। हमने देखा जो कॉपर है, कॉपर के मुख्य दो अयस्कों को हमने देखा, कौन से, सल्फाइड अयस्क और ऑक्साइड अयस्क। याद करो मेरे साथ, बोलो सल्फाइड अयस्क, बोलो एक बार सल्फाइड अयस्क, फिर बोलो ऑक्साइड अयस्क, ठीक है। देखो सल्फाइड अयस्क में है कॉपर ग्लांस और क्यूप्राइट अयस्क में है cuprite. C U two S C U two O, C U two S C U two O, देख लो टिक भी लगा हुआ है, ठीक है। देखो सल्फाइड अयस्क को याद करो मेरे साथ, बोलो सल्फाइड अयस्क, सल्फाइड अयस्क, सल्फाइड अयस्क, फिर बोलो copper glance, copper glance, copper glans. Copper glans का फॉर्मूला क्या होता है, C U two S, C U two S, C U two S, C U two S. बोलो मेरे साथ, बोलो बोलो तेजी से बोलो यार, शर्मा रहे हो क्या कि बगल वाला क्या सुनेगा, चिल्ला के बोलो, बोलो एक बार सी यू टू एस, बोलो बोलो जल्दी बोलो सी यू टू एस, ठीक है। अब आ जाओ ऑक्साइड अयस्क में, ऑक्साइड अयस्क में है हमारा क्यूप्राइट, क्या है, क्यूप्राइट। और क्यूप्राइट का देखो सी यू टू ओ, बोलो मेरे साथ C U two O oxide अयस्क cuprite, C U two O oxide अयस्क cuprite C U two O. देखो सारी चीजों को याद करते चलो, अब तुम्हारे पास वक्त नहीं बचा है दोबारा से रिवीजन करने का, मैं पढ़ा रहा हूं ना, सारी चीजों को याद करते चलो, ठीक है। आ जाओ नीचे चलो, उत्तर नंबर चार देखते हैं, लोहे की वस्तुओं को हम पेंट क्यों करते हैं। भैया तुम्हारे दादाजी के जमाने के एक ट्रैक्टर खड़ा था तुम्हारे घर में, ठीक है, खटारा ट्रैक्टर, दादाजी के जमाने, दादाजी उसमें चलाया करते थे, है ना, दादी बैठा घुमाया करते थे, है ना। अब वो ट्रैक्टरवा तुम्हारे घर में है, अब तुमने उसको चलाना शुरू किया, देखा पहले देखा यार ये दो सौ साल से रखा हुआ है, इसमें बहुत ज्यादा मूर्छा लग गया, ये खराब हो गया का। अब देखल देखल तुमका पता चला कि तो खराब हो गया।
जब पता चला ये खराब हो गई, तुमका पता है कि हम इमें प्राइमर लाओ पेंट लाओ कर दे। भैया तुम प्राइमर पेंट काहे की काहे कर रहे हो, उसमें तुम मिट्टी काहे नहीं लेप दे रहे हो? आखिरकार वो 200 साल से खड़ा था तो खराब क्यों हो गया बताओ? हमें पता है ट्रैक्टर कहां खड़ा था, बाहर, बाहर उसमें वायु लग रही थी, वायु के संपर्क में था वो। अब हमें पता है कि वायु में नमी होती है और वायु में ऑक्सीजन होता है, हमें पता है ना, पता है ना। ऑक्सीजन किसी भी चीज को ऑक्सीकृत कर देता है, खराब कर देता है। अब वायु में क्या होता है, नमी में, तो वायु में उपस्थित नमी के कारण लोहे में जंग लग जाता है। वायु में उपस्थित नमी और ऑक्सीजन के कारण लोहे में जंग लग जाता है। और इस जंग से बचाने के लिए, इस नमी, इस नमी और ऑक्सीजन से बचाने के लिए हम इसमें पेंट कर देते हैं। ई चचा ट्रैक्टर ही तुम चला रहे हो, देखो हो चचा चला रहे हो, इसमें तुमने कर दिया पेंट, अब इसको कुछ नहीं हुआ, अभी चमकता हुआ ट्रैक्टर दिख रहा है बिल्कुल नया नया, कि बस अभी तुम शोरूम से उठा के लाए हो, ठीक है। तो इसका उत्तर क्या लिखोगे कि लोहे की वस्तुओं को हम पेंट क्यों करते हैं? क्योंकि लोहे की वस्तुएं वायु के संपर्क में रहने से क्या हो जाती हैं, वायु में नमी और ऑक्सीजन होने से वो खराब होने लगती है, उनमें जंग लगने लगता है। क्या लगने लगता है? जंग लगने लगता है। और जब उसमें जंग लगने लगता है तो वो खराब होने लगती है। इस कारण से हम उसमें क्या कर देते हैं, हम उसमें पेंट कर देते हैं, जिससे वो सुरक्षित हो जाती है, ठीक है, वो सेफ हो जाता है, ठीक है। इसीलिए तुमने अपने दादाजी के ट्रैक्टर में पेंट कर दिया, बढ़िया तेल वेल डला के अब घूम रहे हो, अब तुम घूम रहे हो और साथ में तुम्हारी कोई भी और घूम रहे हैं ना, मैं, मैं क्या जानूं कौन घूम रहे हैं, है ना। अब साथ में तुम जिसको घुमाओगे भैया, हमें घुमाओगे तो हम ही घूमते घूमेंगे तुम्हारे साथ, खूब घूमेंगे, बढ़िया गाँव वाँव की तरफ घुमाना, बढ़िया ऐसे खूब घूमेंगे, ठीक है। चलो अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर पांच। क्वेश्चन नंबर चार क्लियर हो गए, याद हो गए ना? चलो इन सारी चीजों को याद कर लो बच्चे, ठीक है, याद करते चलो, ठीक है। चलो इतना मिटा दूं, इतने में हो जाएगा हमारा काम, जितने में हमारा काम हो जाए उतना मिटाना चाहिए, है ना। जितने में काम हो जाए हमारा उतना ही मिटाना चाहिए। जैसे देखो, जितना, जितने में हम पेपर में पास हो जाएं उतना ही पढ़ना चाहिए, है ना। स्मार्ट स्टडी करनी चाहिए, ऐसा नहीं पूरी किताबिये का रट डालो, अब पता लगे पूरी किताब बैठ के रटे, ये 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 ऐसे करके ऐसा होता है, ऐसा नहीं ऐसा होता है, वो ऐसा, इसे भी याद कर लो उसे भी याद कर लो, पता लगे उसमें से कुछ आया ही नहीं, दूसरे बुक से आ गया, ये ले। इसलिए स्मार्ट वर्क करना ना बहुत ज़रूरी है। अब आ जाओ उत्तरोत्तर संख्या पांच, उत्तर नंबर पांच। उत्तर नंबर पांच में आता है एक आघात वर्धता, एक होता है तन्यता। आघात वर्धता और दूसरा होता है तन्यता, ठीक है। आघात वर्धता क्या होता है, तन्यता क्या होता है? देखो, आघात वर्धता ऐसी धातुएं होती हैं या आघात वर्धता धातुओं को पीट कर लंबी चादर के रूप में बनाया जा सकता है। आघात वर्धता में क्या किया जाता है कि धातुओं को पीट कर, धातुओं को पीट कर लंबी चादर के रूप में बनाया जा सकता है, उसको बोलते हैं आघातवर्धता। आघातवर्धता में क्या होता है कि आघातवर्धता में धातुओं को पीट कर एक लंबी चादर के रूप में बनाया जाता है, उसको अपन लोग बोलते हैं आघातवर्धता। तन्यता, तन्यता धातुओं को खींचकर, याद करना तन्यता में क्या होता है कि धातुओं को खींचकर लंबी तार के रूप में बनाया जा सके, जिस धातु को खींचकर एक लंबी तार के रूप में बनाया जा सकते उसको बोलते हैं तन्यता। और जिसको पीट पीट कर पीट पीट कर एक लंबी चादर के रूप में बना दे उसको बोलते हैं आघात वर्धता। डिफिनीशन क्या लिखोगे कि धातुओं की धातुओं को पीट कर पतली चादर बनाने के गुणधर्म को आघातवर्धता कहते हैं। तन्यता धातुओं को खींचकर लंबे तार के रूप में बनाने की क्षमता या लंबे तार के रूप में बनाने के गुणधर्म को हम आ, वो तन्यता कहते हैं। याद करो, इतना डिफिनीशन है। देखो Board Exam में ना इतना नहीं लिखना है, इसको क्या करना है, इसको बढ़ा कर लिखना है, बढ़ा कर। आघातवर्धता को तीन बार लिखो इसी में, इसको आघातवर्धता कहते हैं। ऐसे गुणधर्म करने वाले धातुओं को आघातवर्धता कहते हैं। खूब बढ़ा बढ़ा के सुंदर राइटिंग में, तभी तो नंबर मिलेंगे, हमें नंबर भी तो लेने हैं। ऐसा नहीं है कि बस खत्म कर दियो, खत्म सब खल्लास, नहीं चचा, नंबर भी चाहिए, ठीक है। अब आओ उत्तरोत्तर संख्या छह में, ठीक है, उत्तर संख्या छह, answer नंबर छह, छह आता है योगात्मक अभिक्रिया क्या है, इसको उदाहरण सहित समझाइए। योगात्मक अभिक्रिया, योगात्मक का मतलब क्या होता है, योगात्मक अभिक्रिया, योगात्मक का मतलब हुआ बच्चे योग, किसी चीज को आप योग कर दो, किसी चीज को आप जोड़ दो, जैसे दो प्लस दो है, इसको क्या कर दो, जोड़ दो आपस में, क्या हो गया चार, इन दोनों को जोड़ करके एक बना दिया, तो क्या हुआ योगात्मक अभिक्रिया, ये हुई योगात्मक। डिफिनीशन क्या लिखोगे कि जब दो पदार्थ आपस में संयोग करके केवल एक पदार्थ बनाते हैं, ठीक है, क्या लिखोगे कि जब दो पदार्थ, जब दो पदार्थ आपस में संयोग करके, क्या करके, आपस में संयोग करके केवल एक पदार्थ बनाते हैं, ठीक है, जब दो पदार्थ आपस में संयोग करके केवल एक पदार्थ बनाते हैं और अन्य कोई भी पदार्थ नहीं बनाता है, देखो केवल एक पदार्थ बनाए ना और अन्य कोई भी पदार्थ नहीं बनाते हैं, इस प्रकार की अभिक्रिया को योगात्मक अभिक्रिया कहते हैं। जैसे एग्जांपल देख लो, एथीन, C H two double one C H two plus H two, ये है हमारा एथीन। क्या है बच्चे? ये है हमारा एथीन, ठीक है। एग्जाम्पल देखना बड़े प्यार से। इसके ऊपर है हमारा सोडियम, और इस सोडियम के उपस्थिति में हमने क्या किया, 200 डिग्री सेल्सियस और 300 डिग्री सेल्सियस तक इसको टेम्परेचर दिया। जब इसको हमने टेम्परेचर दिया तो ये जो हाइड्रोजन है इसी में जुड़ गया, आपस में जुड़ गया। कैसे जुड़ गया? सी एच टू था, C H three, C H three, ये देखो हाइड्रोजन हाइड्रोजन इसमें जुड़ गया, क्या बना? C H three, C H three, और कुछ भी नहीं बना। अब इसको हमने बोला एथेन, क्या बोला? एथेन। इसको ऐसे भी लिख सकते हैं सी टू एच सिक्स, ठीक है। स्क्रीन ऑन करिए, दिखाई नीचे का दिख रहा है ना, कोई दिक्कत तो नहीं, मैं बोल ही दे रहा हूँ वैसे, ठीक है। अच्छा ठीक है, ओके। देखो ये एथेन बन गया, ठीक है, C three H three, C three H three, C two, C, C two H six है ना, क्या बन गया? एथेन बन गया। ये हमारी योगात्मक अपक्रिया। देखो एक ये है, दूसरा ये है, दोनों को आपस में क्या किया, आपस में कंबाइन कर दिया, आपस में इनको जोड़ दिया, और इनको जोड़ने पर क्या बना, ये एथेन बना, सी टू एच सिक्स बन गया, ठीक है। ये थे आपके क्लास टेंथ important question, और ये क्वेश्चन ना बाबू याद रखना, इंपॉर्टेंट है, इनको याद करके जाना। इसीलिए मैं, पता है, मैं आपको सीरियसली नहीं पढ़ाता हूं, मुझे भी सीरियसली पढ़ाना आता है, ठीक है। मैं भी आ करके आपको लेक्चरबाजी करके जा सकता हूं, लेकिन लेक्चर मैं किस लिए नहीं देता हूं, आपको बताता किस लिए नहीं हूं, ताकि मैं आपको इस तरीके से, इस डायरेक्शन में समझाऊं, ताकि सारी चीजें ना आपको याद हो जाए, क्लियरली याद हो जाए, ठीक है। तो चलिए ठीक है, आज का वीडियो बस यहीं तक रखते हैं, और नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना वीडियो कैसा लगा, और हमारे 2nd Channel Bioaman motivation को भी सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Wish you all the best, thank you.